नमस्कार, मैं हूं शिवांगी। Bihari Media में आप सबों का स्वागत है। आज है 3 अगस्त 2023, तो चलिए जानते हैं 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, जातिगत गणना के अलावा शिक्षकों की नहीं लगेगी कोई और ड्यूटी, के के पाठक का नया आदेश। बिहार शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने शिक्षकों के लिए नया आदेश जारी किया है। अब शिक्षकों की जातिगत गणना के अलावा किसी अन्य गैर शैक्षणिक कार्यों में ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी, यानी कि पढ़ाई के अलावा उनसे सिर्फ जातिगत गणना का कार्य कराया जा सकता है। एसीएस के के पाठक ने सभी जिला अधिकारियों को इस संबंध में निर्देश भेज दिए हैं। उन्होंने सख्त लहजे में कहा कि अन्य कोई प्रशासनिक कार्य शिक्षकों को न लिए जाए ताकि सरकारी स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई बाधित न हो सके। शिक्षा विभाग के एसीएस के के पाठक के द्वारा सभी जिला अधिकारियों को भेजे गए पत्र में ये भी निर्देश दिया गया है कि शिक्षकों की जातिगत गणना के लिए प्रतिनियुक्ति में इसका ध्यान रखा जाएगा कि कोई भी विद्यालय शिक्षक विहीन न हो जाए। बता दें कि पटना हाईकोर्ट से राज्य में जातिगत गणना को हरी झंडी मिल गई। इसके बाद गणना का बचा हुआ 20 फीसदी काम अब जल्द से जल्द पूरा किया जाना है। इस संबंध में मुख्य सचिव ने सभी अधिकारियों को आदेश जारी किए हैं। इससे पहले एसीएस के, के पाठक ने शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों में प्रतिनियुक्ति पर रोक लगाए संबंधित निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने सभी डीएम को मंगलवार को लिखे पत्र में कहा कि बीएलओ को ट्रेनिंग देने को प्रतिनियुक्त शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति अविलंब समाप्त करें। शिक्षकों के मास्टर ट्रेनर बनाने से विद्यालयों में शैक्षणिक व्यवस्था पर प्रतिकूल असर पड़ता है। हालांकि जातिगत गणना के काम में शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति पर रोक नहीं रहेगी। बिहार के इन जिलों में होगी भारी बारिश, मौसम विभाग की चेतावनी, ऑरेंज अलर्ट जारी। बिहार के अधिकार अधिकतर जिलों में 5 अगस्त तक भारी और बहुत भारी बारिश होने के पूर्वानुमान है। अधिकांश जिलों में एक या दो स्थानों पर मेघ गर्जन एवं वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। मौसम विभाग ने इसका अलर्ट जारी किया है। वहीं दक्षिण बिहार के कई जिलों में 3 अगस्त तक भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही पटना सहित पूरे प्रदेश में अगस्त माह में सामान्य बारिश होने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग के अनुसार बिहार में पूर्व के वर्षों में अगस्त में दो सौ बहत्तर मिलीमीटर सामान्य बारिश का रिकॉर्ड रहा है। इस वर्ष अगस्त में सामान्य बारिश से 19% अधिक या 19% कम बारिश की संभावना है। इस बीच मौसम विभाग ने बुधवार को 4 जिलों में अति बारिश का ऑरेंज अलर्ट और 7 जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं पटना में हल्के से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। राज्य में सतही हवा की गति 30 से 40 किलोमीटर और झोंके के साथ इसके 50 किलोमीटर प्रति घंटा रहने की संभावना है। मंगलवार को दक्षिण मध्य भाग के एक दो स्थानों पर भारी वर्षा हुई। वहीं राज्य के दक्षिण मध्य भाग के अधिकांश स्थानों, उत्तर मध्य, दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण पूर्व भाग के कुछ स्थानों और शेष भाग के एक दो स्थानों पर हल्की से मध्य स्तर की बारिश हुई। इस दौरान सबसे अधिक वर्षा गया के वजीरगंज में एक सौ दस चार, औरंगाबाद में चौसठ, सिवान के दरौली में अंठावन, गया के शेरघाटी में बावन दशमलव छह, जहानाबाद के घोसी में बावन दशमलव चार, नवादा के नरहट में बावन दशमलव दो, गया के बोधगया में पचास दशमलव दो, नवादा के हिसुआ में उनचास दशमलव चार बारिश हुई है। सभी डीएम तत्काल गणना कार्य शुरू कराए, हाईकोर्ट के फैसले के बाद आदेश जारी। जाति आधारित गणना पर पटना हाईकोर्ट द्वारा रोक हटाए जाने के बाद राज्य सरकार ने सभी जिलों के जिलाधिकारी को तत्काल कार्य शुरू करने का निर्देश दिया है। मंगलवार को सामान्य प्रशासन विभाग के सचिव मोहम्मद सोहैल ने इस संबंध में सभी जिला अधिकारियों को निर्देश जारी किया है। इस निर्देश के अनुसार पटना हाईकोर्ट द्वारा जाति आधारित गणना के संबंध में दाखिल किए वादों की समेकित सुनवाई मंगलवार को की गई। बिहार जाति आधारित गणना 2022 के विरुद्ध दायर सभी रीट याचिकाओं को खारिज कर दिया गया है। अंततः सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा 4 मई 2023 को उच्च न्यायालय पटना के आदेश के आलोक में बिहार जाति आधारित गणना 2022 को अंतरिम रूप से स्थगित रखने संबंधित आदेश वापस लेते हुए कार्य पुनः तत्काल आरंभ करने की कार्रवाई की जाए। विभाग ने इसे सर्वोच्च प्राथमिकता देने की भी निर्देश दिया है। इसके पूर्व मुख्य सचिव बिहार आमिर सुबहानी ने सभी अधिकारियों को जातीय गणना के कार्य में अंतिम रूप देने का निर्देश दिया है। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी विभागों के सचिवों, सभी प्रमंडलीय आयुक्तों एवं जिलाधिकारी के साथ बैठक की। बैठक में जाति आधारित गणना को पुनः शुरू करने का निर्देश दिया है। पटना से हावड़ा के बीच जल्द दौड़ेगी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, बिहार पहुंची रैक। पटना से हावड़ा के बीच जल्द ही वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलेगी। इस रूट पर चलने वाली वंदे भारत की एक रैक मंगलवार सुबह पटना जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर पहुंची। इसका जल्द ही ट्रायल और मेंटेनेंस कार्य प्रारंभ किया जाएगा। इस बीच पांच कोच की ट्रेन में पांच सामान्य चेयर कार और दो एग्जीक्यूटिव चेयर कार सहित अन्य कोच है। जानकारी के अनुसार हावड़ा जन शताब्दी की समय सारणी के आसपास पटना से हावड़ा के बीच वंदे भारत ट्रेन चलाने की योजना है। ये ट्रेन पटना से सुबह में खुलकर दोपहर में हावड़ा और दोपहर में हावड़ा से खुलकर रात में पटना जंक्शन पहुंचेगी। जानकारी के अनुसार वंदे भारत पटना से खुलने के बाद किऊल या लखीसराय, जसीडीह, आसनसोल रुकते हुए हावड़ा पहुंचेगी। इस स्टेशनों के अलावा और किन किन स्टेशनों पर वंदे भारत का ठहराव होगा, इसकी सही जानकारी समय सारणी निर्धारित होने के बाद ही मिल सकेगी। बिहार के 35 जिलों में सूखे जैसे हालात, जून जुलाई में 48 प्रतिशत कम हुई बारिश, अब भारी बारिश के लिए करना होगा अगला मानसून का इंतजार। बिहार के 35 जिलों में सूखे जैसे हालात है। जून और जुलाई में 48 प्रतिशत कम बारिश हुई है। अब अगस्त में भी भारी बारिश की संभावना नहीं बन रही है। मौसम विभाग के मुताबिक इस साल अगस्त में अगर 319 एमएम बारिश होती है तब जाकर हालात सामान्य हो पाएगा। बिहार में 12 जून को मानसून की एंट्री हो गई, लेकिन अब तक कमजोर पड़ा है। जून महीने में एक तीन एमएम बारिश होगी चाहिए थी, लेकिन महज पिचासी एमएम बारिश हुई, जो सामान्य से 48 प्रतिशत कम है। इसी तरह जुलाई में तीन सौ चालीस दशमलव पाँच एमएम बारिश होनी चाहिए थी, लेकिन एक सौ अठहत्तर दशमलव दो एमएम बारिश हुई। किशनगंज, औरंगाबाद और बक्सर ही ऐसे तीन जिले हैं जहां सामान्य बारिश हुई। वहीं राज्य के 22 जिलों में सामान्य से कम और 11 जिलों में तो सामान्य से काफी कम बारिश हुई। जून और जुलाई की तरह अब अगस्त में भी मानसून के कमजोर रहने की संभावना है। जाति आधारित गणना के दूसरे फेज का फिजिकल सर्वे शुरू। पटना के जिलाधिकारी ने कहा, गलत डाटा एंट्री से दूर रहे अधिकारी। देखिए, पटना के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने कहा कि जाति आधारित गणना के दूसरे फेज का फिजिकल सर्वे की शेष गणना बुधवार से घर घर जाकर शुरू हो गई है। उन्होंने कहा कि ये काम चार दिनों के अंदर पूरा कर लिया जाएगा। इसके लिए अधिकारियों को कई निर्देश दिए गए हैं। जिलाधिकारी ने कहा कि जाति आधारित गणना का काम शुद्धता पूर्वक और मुस्तैदी से करना है। इसके लिए उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि गलत डाटा एंट्री से अधिकारी दूर रहे। अगर टाइम ट्रैकिंग होती है तो इसको ध्यान में रखते हुए गलत डाटा की एंट्री नहीं होनी चाहिए। पटना के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह बुधवार को पटना के फुलवारी शरीफ नगर परिषद के वार्ड संख्या 10 में जाति आधारित गणना को फिजिकल सर्वे के लिए पहुंचे थे। उन्होंने कहा कि पटना जिले में सर्वे के बाद उसे पोर्टल पर एंट्री करनी है। इसके लिए सुपरवाइजर को क्रॉस चेकिंग के लिए लगाया गया है। पटना जिले में 45 चार्ज ऑफिसर है। मौसम का हाल, अगस्त में जुलाई के मुकाबले ज्यादा बारिश होगी, जो कमी रह गई उसकी भरपाई नहीं होगी। जुलाई में 48 प्रतिशत कम होगी। राज्य के अधिकांश हिस्सों में अगस्त में वर्षा सामान्य रहने की संभावना है। इस महीने में सामान्य वर्षा दो सौ बहत्तर एमएम निर्धारित है। जुलाई के मुकाबले अगस्त में ज्यादा बारिश होगी। इसके बावजूद जुलाई में बारिश की जो 48 प्रतिशत की कमी रह गई उसकी भरपाई नहीं हो पाएगी। 20 वर्ष से बारिश का जो सामान्य ट्रेंड चल रहा है उसी के अनुसार सामान्य बारिश का लक्ष्य निर्धारित किया जाता है। जुलाई में एक महीने के अंदर सर्वाधिक वर्षा पाँच सौ अंठावन दशमलव दो एम एम किशनगंज जिले के में, जबकि सबसे कम उनसठ दशमलव पाँच एम एम सीतामढ़ी जिले में हुई। बंगाल की खाड़ी में डीप डिप्रेशन का एक सिस्टम बना है जो मंगलवार को रात बांग्लादेश के तटीय क्षेत्र से टकराएगा और उसके बाद बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल को आच्छादित करते हुए बिहार की ओर बुधवार को सुबह तक पहुंच जाएगा। बारह स्टेशनों को वर्ल्ड क्लास बनाने की योजना। राजेंद्र नगर टर्मिनल समेत तीन स्टेशनों पर रेल यात्रियों के लिए खुलेंगे होटल, निर्माण कार्य शुरू। अब रेल यात्रियों को होटल खोजने के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। स्टेशन परिसर में थ्री स्टार होटल की सुविधा मिलेगी।
बड़े स्टेशनों के सर्कुलेटिंग एरिया या पास की जमीन पर पीपीपी मोड पर होटल बनेगा। पूर्व मध्य रेल में सबसे पहले राजेंद्र नगर टर्मिनल, गया जंक्शन और मुजफ्फरपुर जंक्शन पर इसकी सुविधा मिलेगी। वर्ल्ड क्लास स्टेशन के तौर पर डेवलप करने की योजना के तहत होटल बनाने के साथ ही अन्य काम होगा। पूर्व मध्य रेलवे के 12 स्टेशनों को वर्ल्ड क्लास बनाने की योजना है। इनमें दानापुर मंडल के राजेंद्र नगर टर्मिनल और बस बक्सर स्टेशन शामिल है। गया स्टेशन को डेवलप करने पर 300 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसे 2024 तक वर्ल्ड क्लास बनाने का लक्ष्य है। यहाँ निर्माण कार्य शुरू हो चुका है। मुजफ्फरपुर और राजेंद्र नगर टर्मिनल पर अगस्त में शुरू होगा। मेट्रो प्रोजेक्ट की वजह से राजेंद्र टर्मिनल पर काम नहीं, गति नहीं पकड़ रहा है। हालांकि ये तीन लिफ्ट और दो एक्सीलेटर लगाए गए हैं। बिहार में खतरे के निशान के करीब पहुंचा गंगा का जलस्तर, घाट पर बना तेज धारा का दबाव, लोगों में दहशत। बिहार में एक बार एक तरफ जहां कम बारिश ने सुखाड़ की स्थिति पैदा हुई है, वहीं थोड़ी सी हुई बारिश के बाद भी गंगा का जलस्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच गया है। भागलपुर जिले में गंगा का जलस्तर चार सेंटीमीटर बढ़कर इकतीस दशमलव दो एक मीटर तक पहुंच गया है। शहर में गंगा का जलस्तर खतरे के निशान से तैंतीस दशमलव छह आठ मीटर से दो दशमलव चार सात मीटर दूर है। इसी कारण लोगों में दहशत है। मंगलवार दोपहर दो बजे तक गंगा नदी के जलस्तर में चार सेंटीमीटर की वृद्धि दर्ज की गई। भागलपुर शहर में गंगा का जलस्तर इकतीस दशमलव दो एक मीटर रिकॉर्ड किया गया। गंगा का जलस्तर फिलहाल खतरे के निशान से तैंतीस दशमलव छह आठ मीटर से दो दशमलव चार सात मीटर दूर है। भागलपुर समेत बिहार के अन्य जिलों में हुई बारिश के कारण बुधवार को नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ने की आशंका है। शहर में के गंगा घाटों पर नदी की तेज धारा का दबाव बना हुआ है। बिहार में सब्जियों के दाम में 20 से 80 प्रतिशत तक आई कमी, टमाटर के भाव में बढ़ोतरी। बिहार में पिछले एक महीने में सब्जियों के दाम में 20 से 80 प्रतिशत तक की कमी आई है। राजधानी पटना के मीठापुर मंडी में परवल की कीमत एक महीने पहले साठ रुपए किलो थी, वो अब 10 से 20 रुपए तक पहुंच गई है। वहीं छत्तीस रुपए किलो बिकने वाली कुंदरी पंद्रह रुपए किलो पर पहुंच चुका है। इसके अलावा चालीस रुपए वाला खीरा बीस से चौबीस रुपए प्रति किलो पर पहुंच गया है। दूसरी ओर बैंगन जिसकी कीमत पैंतालीस रुपए थी, वो सोलह से बीस रुपए के बीच पहुंच चुका है। हरी मिर्च की बात करें तो उसकी कीमत एक सौ दस से साठ रुपए पर पहुंच चुकी है। शिमला मिर्च का दाम साठ से चालीस रुपए किलो हो गया है। दूसरी ओर कद्दू की कीमत तीस से बीस रुपए पर आ गई है। पत्ता गोभी की कीमत तीस से चौबीस प्रति किलो आ गई है, जबकि भिंडी की कीमत पचास रुपए किलो से बीस रुपए किलो आ गई है। इसके अलावा टमाटर और अदरक की कीमत में कमी नहीं हुई है। टमाटर की कीमत में इजाफा हुआ है। प्याज के भाव में भी कमी नहीं हुई है। टमाटर की कीमत जुलाई के महीने में अस्सी है।
रांची पटना वंदे भारत का रूट बदला, साकी और बरकाकाना के बीच पटरी पर गिरा चट्टान, अगले आदेश तक इस रास्ते चलेगी ट्रेन। रांची से पटना के बीच चलने वाली वंदे भारत ट्रेन के रूट में बदलाव किया गया है। ये बदलाव 2 अगस्त से लागू होगा। रांची पटना वंदे भारत ट्रेन अगले आदेश तक परिवर्तित मार्ग से चलेगी। भारतीय रेलवे के इसे लेकर सूचना जारी कर दी है। रेलवे की ओर से जारी सूचना में बताया गया है कि अगले आदेश तक वंदे भारत एक्सप्रेस टर्मी टाटी सिलवे साकी और बरकाकाना होते हुए चलने वाली है। ट्रेन और टाटी सिलवे से मूड़ी और बरकाकाना होकर चलेगी। रेलवे ने बताया कि वंदे भारत एक्सप्रेस के रूट में बदलाव क्यों किया गया है। दरअसल मंगलवार को साकी और बरकाकाना के बीच पहाड़ी चट्टान रेलवे ट्रैक पर गिर गया था। चट्टान गिरने से मंगलवार को सांकी बरकाकाना रूट पूरे दिन प्रभावित हुआ था। बाद में धनबाद से बुलडोजर और पोकलेन मशीन भेजकर देर रात उसे हटाया जा सका था। भोजपुरी सिंगर खेसारी लाल यादव को बड़ी राहत, चेक बाउंस मामले में कोर्ट से मिली जमानत। भोजपुरी गायक खेसारी लाल यादव छपरा कोर्ट में न्यायिक दंडाधिकारी प्रथम श्रेणी प्रियांशु शर्मा के न्यायालय में बुधवार को उपस्थित हुए। खेसारी की जमानत याचिका पर सुनवाई के बाद न्यायिक दंडाधिकारी ने जमानत मंजूर करते हुए दस दस हजार के दो बंद पत्र जमा करने का आदेश दिया। अभियोजन की ओर से सरकारी अधिवक्ता ने जमानत विरोध किया। वहीं खेसारी लाल के अधिवक्ता वीरेश चौबे ने जमानत देने का अनुरोध कोर्ट से किया। कोर्ट ने अगली तिथि को चार्ज के लिए गायब खेसारी को संदेह उपस्थित रखने का आदेश दिया। यूपी बिहार ही क्यों, पाकिस्तान से भी चुनाव लड़ सकते हैं नीतीश कुमार, बीजेपी ने कसा तंज। जदयू के यूपी प्रभारी व बिहार सरकार के मंत्री श्रवण कुमार ने कहा कि उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के चुनाव लड़ने की मांग उठ रही है। श्रवण कुमार ने इस बयान पर बीजेपी ने तंज कसा है। बिहार बीजेपी प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा कि इन दिनों वैसे भी नीतीश कुमार भाईचारा यात्रा निकालकर खास वर्ग के विशेष संदेश देना चाहते हैं, तो अब वे चाहे तो पाकिस्तान से भी चुनाव लड़ सकते हैं। बिहार में जाति गणना से क्या होगा फायदा, डेप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव ने दिया बयान। पटना हाईकोर्ट द्वारा जाति गणना पर लगी रोक हटाने पर बिहार के डेप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव ने खुशी जाहिर की है। इसके साथ ही तेजस्वी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट कर जाति गणना का विरोध करने वाले लोगों को भी जवाब दिया है। तेजस्वी ने अपने पोस्ट में लिखा है कि बिहार के हर गरीब, वंचित और अच्छे भविष्य की चाहत रखने वाले व्यक्ति के लिए ये अत्यंत खुशी का विषय है कि पटना उच्च न्यायालय ने जाति आधारित सर्वेक्षण पर आगे बढ़ने के लिए बिहार सरकार को हरी झंडी दिखा दी है।